बांग्लादेश में मचे हंगामे के बीच एक बड़ी खबर सामने आई है। ढाका ट्रिब्यून की रिपोर्ट के मुताबिक राष्ट्रपति मोहम्मद शहाबुद्दीन ने पूर्व पीएम और प्रमुख विपक्षी नेता Khaleda Zia की जेल से रिहाई के आदेश दे दिए हैं। राष्ट्रपति ने Khaleda Zia को तुरंत रिहा करने को कहा है। आपको बता दें कि Khaleda Zia बांग्लादेश में मुख्य विपक्षी बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी की प्रमुख हैं। उन्हें धुर भारत विरोधी नेता के तौर पर जाना जाता है और ऐसी संभावना है कि वो रिहाई के बाद बांग्लादेश की नई प्रधानमंत्री नियुक्त हो सकती हैं। बेगम Khaleda Zia ने मार्च उन्नीस सौ इक्यानवे से मार्च उन्नीस सौ छियानवे तक और फिर जून 2001 से अक्टूबर 2006 तक बांग्लादेश की प्रधानमंत्री का पद संभाला था। वो बांग्लादेश की पहली महिला प्रधानमंत्री थी, जबकि मुस्लिम दुनिया में पाकिस्तान की बेनजीर भुट्टो के बाद दूसरी महिला प्रधानमंत्री थी। Khaleda Zia बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति जियाउर रहमान की पत्नी हैं। बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी की स्थापना जियाउर रहमान ने ही की थी। खालिदा उन्नीस सौ चौरासी से बीएनपी के अध्यक्ष हैं। उन्नीस सौ बयासी में तत्कालीन सेना प्रमुख जनरल हुसैन मोहम्मद इरशाद के नेतृत्व में एक सैन्य तख्तापलट के बाद Khaleda Zia ने लोकतंत्र के लिए आंदोलन का नेतृत्व करने में मदद की थी। उन्नीस सौ इक्यानवे के आम चुनाव में उनकी पार्टी को जीत मिली, जिसके बाद खालिदा पहली बार पीएम बनी। जेल में क्यों बंद थी Khaleda Zia? पूर्व पीएम Khaleda Zia पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे थे। उन पर ढाई लाख डॉलर के भ्रष्टाचार के आरोप लगे थे। 2018 में Khaleda Zia और उनके बेटे तारिक रहमान जिया अनाथल ट्रस्ट करप्शन केस और Zia charitable trust corruption case में दोषी पाए गए। Khaleda Zia के खिलाफ कुल 36 मामले चल रहे थे। Khaleda Zia को भ्रष्टाचार के मामले में 17 साल की सजा सुनाए जाने के बाद 2018 में जेल भेज दिया गया था। अदालत ने भ्रष्टाचार के मामले में Khaleda Zia के बेटे तारिक रहमान समेत चार अन्य लोगों को भी दोषी करार दिया था। इन सभी को 10-10 साल की सजा सुनाई गई थी। फिलहाल खालिदा अस्वस्थ हैं और अस्पताल में भर्ती हैं। अंतरिम सरकार में शामिल होंगी Khaleda Zia. Sheikh Hasina के देश छोड़ने के बाद बांग्लादेश की सेना ने अंतरिम सरकार के गठन का ऐलान किया है। ढाका ट्रिब्यून की रिपोर्ट के मुताबिक अंतरिम सरकार में Sheikh Hasina की पार्टी आवामी लीग से कोई शामिल नहीं होगा। वहीं Khaleda Zia की रिहाई के आदेश के बाद ऐसी अटकलें लगाई जा रही हैं कि उन्हें या उनकी पार्टी से कुछ लोगों को अंतरिम सरकार में शामिल किया जा सकता है। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक Khaleda Zia के बेटे और बांग्लादेश नेशनलिस्ट पार्टी के कार्यवाहक चेयरमैन तारिक रहमान नए पीएम बनाए जा सकते हैं।